नमस्कार दोस्तों वेलकम टू माई चैनल भी एस नी ब्लोक वित नी वीडियो आज की वीडियो में ट्रेन नम्मर 02103 मुंबाई गोरकपूर संत कभी धाम सुपर फास्ट एक्स्प्रेस कोवीडी 19 स्पेशल ट्रेन के बारे में जनकारी देने वला हूं या ट्रेन कब चलती है कौन-कौन से स्टेशनों पर रुकती है कितनी देर रुकती है इसमें आपको कौन-कौन से सुविधा मिलेगी पूरी जनकारी देने वला हूं इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं तो आप से रिक्वेश्ट है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ला और बैल अकन को प्रेस कर ला ताकि हमारे नायो लेटे विडिकी नोटिपिकिसन आप तक आते रहे तो चलिए दोस्तों मैं मुंबाइस से सुबह पांच बच कर ताइस मेंट पर खुलती है और आपको अगले दिन सुबह 11 बच कर 45 मेंट पर गोरखपूर जेंग्सन पहुंचाती है संत कभी धाम एक्सप्रेस हफते में सातों दिन चलती है और इस टेन को लोग माने तिलेक्टर मेंस से गोरखपूर जेंग्सन तक 1680 के दूरी तैक करने में 30 गंटे 22 मेट का समय लेता है और इस टेन का एबरेज स्पिट 55 गंटर परती घंटे की होती है और मैक्सिमुमी स्पिट 110 गंटर परती घंटे की होती है चलिए मैं संत कभी धाम एक्सप्रेस के कोच के बारे में जनकारी देता हूँ इसमें आपको 4 सेकेंड सेटिंग का कोच, 10 सिलिपर कलास का कोच, 4 थारेसी कलास का कोच और एक सेकेंड सी का कोच होता है इस टेन में अब मैं आपको इस टेन के फेर के बारे में जनकारी देता हूँ सेकेंड सेटिंग का 430 रूपए सिलिपर क्लास का 700 रूपए थाड़ एसी का ठारा सो 40 रूपए और सेकेंड एसी का 2645 रूपए या किराय लोकमाने तिल्व ट्रेमेस मुंबई से गोरगपूर जंक्सन तक का है अब मैं आपको इस ट्रेंड के लोकोमोटिव के बारे में जनकारी देता हूँ या ट्रेंड इलेक्टिव लोकोमोटिव के साथ चलती है मुंबई से गोरगपूर जंक्सन तक और इसका लोकोमोटिव डवलुएफ़ फोर या डवलुएफ़ सेवन होता है और इस ट्रेंड को ऑपरेट करता है सेंट्रल रेल्वे जोन चलिए अब मैं संत कवी धांग एक्सपेस के केटरिंग के बारे में जनकारी देता हूँ इसमें आपको अनबोर्ट केटरिंग की सुविधा मिल जाएगी लेकिन इसमें पोई केटरिंग और पेंटरिकार की सुविधा नहीं मिलेगी चलिए दोस्तों मैं अब मुम्मे गोरगपुर संत कवी धांग एक्सपेस के रूट के बारे में जनकारी देता हूँ या ट्रेंड कोन से रूट से होकर जाती है जैसे कि आपको वीडियो की सुरुवाते हैं बता दिया था या ट्रेंड लोक माने तिलग ट्राइमेस से खुलती है सुवब 5 बच कर 23 मेट पर इसका पहला हॉल्ट आता है भुसावल जंक्सन जहां पहुंचते दो पैर को 12 बच कर 5 मेट पर बारा बच कर 10 मेट पर खुलती हैं ट्रेंड पांच मेट रुकती है इसका दूसरा हॉल्ट आता है खंडवा जंक्सन जहां पहुंचते दो पैर को 2 बच कर 15 मेट पर 2 बच कर 20 मेट पर खुलती हैं ट्रेंड पांच मेट रुकती है इसका तिसरा हॉल्ट आता है टार्सी जंग्सन जहां पुईते हैं साम को चार बच कर 35 मेट पर और चार बच कर 40 मेट पर खुलते हैं ट्रेन पांच मेट रुखती है इसका चोथा होल्ट आता है भोपाल जंग्सन जहां पहुंगती है साम को 6 बचकर 15 मिट पर और 6 बचकर 25 मिट पर खुलती हैं ट्रेन 10 मिट रुखती है इसका पांचवा होल्ट आता है जहांसी जंगसन जहां पुईते रात को 10 बचकर 10 मेट पर 10 बचकर 18 मेट पर खुलते हैं ट्रेन 8 मेट रुपती है इसका चाथा होल्ट आता हो रही जहां पहुंते रात को 11 बचकर 40 मिट पर 11 बचकर 42 मिट पर खुलते हैं ट्रेन 2 मिट रुपती है इसका साथवा होल्ट आता है पोकरायान जहां पहुंते रात को 12 बचकर 35 मिट पर 12 बचकर 37 मिट पर खुलते हैं ट्रेन 2 मिट रुपती है भुकती है इसका रेया हॉल्ता एटस्वाग support 10 सुए बच अवागे कट अगया हमदा रुकति है इसका रीज़ा नोपनेशा भाज़ाइए जास मेंडेब आर्ट से शल्रेंट ज़्क़र शहान सबसकता से टालेहेश मेंट पर अर्श हब दो मिनट रूपती है इसका 20 बॉपस का 020 में ट्रैन 3 मिनट रूपती ए इसका 10 हुआ나 आता है खलीलाबाद या पुई तेस वाद दस बचकर 45 मेट पर दस बचकर 47 मेट पर खुलते हैं ट्रेन दो मिनट रुपती है इसका लाच में पंदरवां होल्ट है कोरकपूर जंग्सन या पुई तीस वह 11 बचकर 45 मेट पर ट्रेन